Hello everyone, I hope आप सब अच्छे होंगे, लॉकडाउन का बखूबी से पालन कर रहे होंगे। पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर अपन ने वृत्तखंड और त्रिज्याखंड के बारे में पढ़ा था। आज अपन प्रश्नावली पंद्रह पॉइंट दो को फिर कंटिन्यू करेंगे। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमने स्टडी का थोड़ा तरीका बदला है, क्योंकि परिस्थितियां ऐसी है। जो हमारे पास एक माइक था उसके अंदर भी कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई और लॉकडाउन की वजह से आसानी से उपलब्ध भी नहीं हो रहा है, लेकिन अपन स्टार्ट रखेंगे अपने काम को। तो अपने पंद्रह पॉइंट दो प्रश्नावली है, उसके क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे, अच्छे ढंग से आपको समझाएंगे। तो पंद्रह पॉइंट दो का अपना पहला क्वेश्चन है, एक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है। एक वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर तक केंद्र पर अंतरित कोण साठ डिग्री है, चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले अपन को क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ना है, अपन पढ़ लिया। अब अपन देखेंगे क्वेश्चन का हल। ठीक है, क्वेश्चन के हल के अंदर देखने के लिए सबसे पहले अपन क्वेश्चन के अंदर लिख लेते हैं कि जो चीज़ दी हुई है वो लिख लेंगे। दिया है, क्या क्या दिया है वो लिख लेंगे। नंबर एक, वृत्त की त्रिज्या बराबर सात सेंटीमीटर है। सेकंड, तथा केंद्र पर अंतरित कोण बराबर साठ डिग्री है। ठीक है, और ये इस प्रकार से है, देखो ये अपना कोई एक सर्कल है यानी कि वृत्त है, ये उसका क्या हो गया, वो केंद्र हो गया। ये जो ओ है क्या है, इसकी त्रिज्या हो गई, और एक ये वो भी, ये त्रिज्या है सात सेंटीमीटर। जो ये ए बी चाप है ना, इसके द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कितना है, साठ डिग्री है। अब अपन को क्या करना है, इस ए बी चाप की लंबाई ज्ञात करनी है। ए बी चाप की लंबाई ज्ञात करने के लिए अपन इस सॉल्यूशन के अंदर आके लिखेंगे, हम जानते हैं आर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र पर थीटा कोण अंतरित करने वाले चाप की लंबाई। जो कि एल इस प्रकार होती है, एल बराबर पाई आर थीटा अपॉन एक सौ अस्सी। ठीक है, अब अपन क्या करेंगे, यहाँ पे अपनी जो वैल्यूज है उनको रख देंगे। जैसे पाई का मान क्या होता है, पाई बराबर होता है बाईस बटा सात। ठीक है, तो पाई का मान बाईस बटा सात रखते हैं। आर अपन को ये देखो दी हुई है सात, तो ये सात सेंटीमीटर हो गया। थीटा अपने पास कितना है, सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री रख दिया बटा एक सौ अस्सी। अब यहाँ से अपन कैंसिल आउट कर देंगे, सात से सात कट जाता है, जीरो से जीरो कट गया, और यहाँ से छः से इसको अठारह से कटेंगे तो तीन बार कट जाएगा। सब कटने के बाद हमारे पास क्या बच गया, ऊपर बाईस बच गया और नीचे तीन बच गया। बाईस के अंदर तीन का भाग देने पर सात पॉइंट तीन आएगा और ये सेंटीमीटर में रहेगा क्योंकि यहाँ पे जो त्रिज्या सेंटीमीटर में दे रखी है और बीच में अपन ने कोई बदलाव नहीं किया था इकाई के अंदर, तो अपना जो आंसर आएगा वो सात पॉइंट तीन सेंटीमीटर आ जाएगा। एक वृत्त की त्रिज्या दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है और त्रिज्याखंड का कोण पैंतालीस डिग्री है, तो लघु त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो ये क्वेश्चन इस प्रकार से है, एक अपने पास वृत्त है, ठीक है, उस वृत्त का केंद्र ओ हो गया, तो उसकी त्रिज्या है दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। तो ये दो त्रिज्याओं के द्वारा ओ ए था ओ बी और एक चाप ए बी के द्वारा ये जो त्रिज्या खंड बनता है इसका अपन को क्षेत्रफल ज्ञात करना है। और इस चाप के द्वारा केंद्र पर जो अंतरित कोण है वो पैंतालीस डिग्री है। तो इसका सॉल्यूशन करने के लिए सबसे पहले अपन लिखेंगे दिया है, तो जो चीज़ दे रखी है उसको अपन पहले लिख लेते हैं।
दिया हुआ में एक नंबर है वृत्त की त्रिज्या आर बराबर दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है और दो नंबर दे रखा है त्रिज्यखंड का कोण थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री और अपन को इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं हम जानते हैं कि लघु त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री होता है। ये अपने त्रिज्याखंड और वृत्तखंड पढ़ा था, उसके अंदर पढ़ा था। तो अपन यहाँ से क्या करेंगे, इनके वैल्यूज को रखेंगे। पाई का मान अपन को पता है बाईस बटा सात होता है, तो पाई का मान अपन बाईस बटा सात रख देंगे। आर अपना कितना है दस पॉइंट पाँच, ये स्क्वायर कर दिया। थीटा अपने पास कितना है फोर्टी फाइव डिग्री, ये अपने रख दिया। फिर अपन लिखेंगे नीचे तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। अब अपन इनको सिंपल करते हैं। ये बाईस बटा सात हो गया, वो दस पॉइंट पाँच स्क्वायर है तो इनको दो बार लिख लेते हैं। अब अपन क्या करेंगे, सबसे पहले इसको सरल करने के लिए ये पॉइंट्स हटाते हैं। बाईस बटा सात हो गया ये, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, टू फोर्टी फाइव, अब अपन इन दोनों का पॉइंट हटाते हैं तो इसका एक पॉइंट हटाने के लिए, इस पॉइंट को हटाने के लिए पॉइंट के बाद में अगर एक अंक है तो नीचे एक जीरो लगा देंगे, और इसका पॉइंट हटाने के लिए अगर पॉइंट के बाद में एक अंक है तो नीचे एक जीरो लगा देंगे, तीन सौ साठ का साठ रहने देंगे। अब अपन इनको काटते हैं, पैंतालीस से अगर तीन सौ साठ को काटते हैं तो ये आठ बार कटता है। पंद्रह से अपन अगर इसको काटें एक सौ पाँच को, सॉरी सात से अगर एक सौ पाँच को काटें तो ये पंद्रह बार कटेगा। ठीक है, अब अगर अपन पाँच से इसको काटें तो ये इक्कीस बार और ये पाँच दूनी दस, दो बार कटेगा। फिर अपन अगर दो से काटें इसको तो ये ग्यारह बार कट जाएगा। अब अपने पास बचा ये पंद्रह, तो इसको भी काट देंगे, पाँच दिया पंद्रह और ये कट जाएगा पाँच दूनी दस। ठीक है, अब अपने पास क्या बचेगा, यहाँ से ग्यारह बच गया, यहाँ से तीन बच गया और यहाँ से इक्कीस बच गया, नीचे दो बच गया, यहाँ से यहाँ से आठ बच गया। तो ऊपर क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा ग्यारह तिया तैतीस तो इक्कीस बटे सोलह आ जाएंगे। जब अपन इनको गुणा करेंगे तो अपने पास कितना आएगा, छः सौ तिरानवे आ जाएगा बटा सोलह। छः सौ तिरानवे अगर सोलह का भाग देंगे तो अपने पास आएगा forty three point three one. अब यहाँ त्रिज्या सेंटीमीटर में है, लेकिन अपने यहाँ पे क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, तो ये किस में आ जाएगा, क्षेत्रफल आएगा वर्ग सेमी के अंदर, और ये अपना क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन नंबर थ्री है, वो इस प्रकार से है कि एक वृत्त के चाप की लंबाई बारह सेंटीमीटर है तथा त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, तो वृत्त के लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। यानी कि अपने पास क्या है, एक वृत्त है इस प्रकार, इस वृत्त का केंद्र ओ हो गया, इसकी त्रिज्या अपन को दे रखी है सात सेंटीमीटर, ठीक है, और इस त्रिज्याखंड है इसके चाप की लंबाई ए बी अपन को 12 सेंटीमीटर दे रखी है। तो अपन को इसका क्षेत्रफल याद करना है। अब यहाँ पे इसने अपन को थीटा नहीं दिया है, थीटा नहीं दिया है तो अपने पास एक फॉर्मूला है चाप की लंबाई और त्रिज्या के बीच में, उसका यूज करके अपन इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो सबसे पहले अपन वही चीज़ लिखेंगे जो हर क्वेश्चन में लिखते हैं, जैसे दिया है तो इसमें जो जो चीज़ दे रखी है वो लिख लेंगे। क्या दिया हुआ है, दिया में लिख है वृत्त की त्रिज्या आर बराबर सात सेंटीमीटर तथा वृत्त के चाप की लंबाई एल बराबर बारह सेंटीमीटर है। ये हो गया। अब अपन लिखेंगे हम जानते हैं एल लंबाई चाप तथा आर आर त्रिज्या वाले वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ए बराबर एक बट्टा दो इंटू एल इंटू आर होता है। यहाँ अपन एक बटा दो को एक बटा दो लिख लेंगे। एल अपने पास दिया हुआ है, एल अपना कितना दिया हुआ है, बारह सेंटीमीटर, और आर अपना कितना दिया हुआ है, सात सेंटीमीटर। ठीक है, अब अपन क्या करेंगे, दो से बारह को काट देंगे, ये छः बार कट जाएगा, छः दूनी बारह होता है, छः इंटू सात बराबर कितना होगा, सत्ता बयालीस। और ये क्षेत्रफल है, ये सेंटीमीटर में त्रिज्या दे रखी है और लंबाई भी सेंटीमीटर के अंदर है, तो अपना ये क्षेत्रफल आएगा किसमें आ जाएगा, वर्ग सेमी। यही अपना क्या हो जाएगा आंसर। तो अपन लिखेंगे होता है लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ए बराबर बयालीस वर्ग सेमी है। ठीक है, नेक्स्ट अपना क्वेश्चन नंबर चार है जो इस प्रकार से है। त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करता है, तो ज्ञात कीजिए। अपन को यहाँ पे तीन क्वेश्चन ज्ञात करना है, चाप की लंबाई, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल। सबसे पहले तो अपन देखते हैं कि ये चित्र की सहायता से ये इस क्वेश्चन को समझते हैं। तो ये इस प्रकार से है, जैसे ये कोई एक वृत्त है और इसका केंद्र वो मान लिया अपन ने, आर त्रिज्या है तो ओ ए त्रिज्या हो गई। तो दो त्रिज्याओं की सहायता से एक ओ ए और एक ओ बी और एक ए बी चाप की सहायता से क्या बनाया इसने, त्रिज्या खंड बनाया। और इस चाप द्वारा केंद्र पर जो अंतरित कोण है वो साठ डिग्री दे रखा है और ए बी एक जीवा है। ठीक है, तो अपन को क्या करना है, अपन ने पहला क्वेश्चन तो यह है कि ये चाप है ए बी, इसकी लंबाई ज्ञात करनी है। दूसरा क्वेश्चन है कि ये जो पूरा त्रिज्या खंड है ये, ये पूरा इसका क्षेत्रफल अपन को ज्ञात करना है। और तीसरा क्वेश्चन इस प्रकार से है कि ये संगत जो जीवा है इसके संगत इसका अपन को इस जो जीवा के द्वारा जो वृत्तखंड बन रहा है ये, इसका क्षेत्रफल अपन को ज्ञात करना है। तो अपन स्टेप बाय स्टेप तीनों क्वेश्चंस हल करेंगे। तो सॉल्यूशन देखते हैं अपन, हल देखते हैं। तो सबसे पहले अपन पहला क्वेश्चन देखते हैं, चाप की लंबाई। ठीक है, तो हम जानते हैं आर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र पर थीटा कोण अंतरित करने वाले चाप की लंबाई एल बराबर क्या होता है, पाई आर थीटा अपॉन एक सौ अस्सी। तो पाई का अपन को पता है, पाई का मान होता है बाईस बटा सात, तो अपन पाई का मान तो लिख देंगे बाईस बटा सात इंटू आर. आर अपने दी हुई है इक्कीस सेंटीमीटर, तो अपन आर लिख देंगे इक्कीस। थीटा अपना दे रखा है साठ डिग्री, तो अपने साठ लिख दिया, बट्टा में एक सौ अस्सी। अब अपन क्या करते हैं, इनको काटते हैं। ये इक्कीस है, ये सात से कट जाएगा, सात थ्री इक्कीस, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, और छः से काटेंगे, छः थ्री अठारह, तीन बार कट गया। फिर ये तीन से तीन काट देंगे, तो अपने पास क्या बचेगा, अपने पास बचेगा बाईस। और ये त्रिज्या थी, ये सेंटीमीटर में थी, तो ये बाईस आएगा, ये सेंटीमीटर में आएगा। अतः चाप ए बी की लंबाई बराबर बाईस सेंटीमीटर होगी। और यही अपना क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा फर्स्ट का। नेक्स्ट अपन का जो क्वेश्चन नंबर चार है उसका दूसरा पॉइंट है, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यह क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी कि ये जो चाप है, इस चाप का जो ये पूरा लाइनिंग पार्ट है, ये पूरा त्रिज्याखंड है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना अपन को। इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए अपने पास एक फॉर्मूला होता है जो अपन ने वृत्तखंड और त्रिज्याखंड में पढ़ा था, वो इस प्रकार से होता है कि हम जानते हैं आर त्रिज्या वाले वृत्त जिसके चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण थीटा हो तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ए ए बराबर होता है pi r square theta upon तीन सौ साठ डिग्री। पाई का मान अपन को पता है कितना होता है, बाईस बटा सात। आर यहाँ पे अपने पास कितने थे, इक्कीस सेंटीमीटर, तो आर स्क्वायर है तो इसको दो बार लिख लेंगे, और थीटा साठ डिग्री है, बट्टे में तीन सौ साठ आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि पाई बराबर बाईस बटा सात। तो ये अपने पास जो कैलकुलेशन आ गई। अब क्या करेंगे, इसको अपन सिंपल करेंगे। इसको सिंपल करने के लिए जीरो से जीरो काट देंगे, छत्तीस को छः से काट देंगे, छः चंगा छत्तीस, इक्कीस को सात से काट देंगे, सात इक्कीस, फिर तीन को इससे काट देंगे, तीन दूनी छः, फिर इसको इससे काट देंगे, ग्यारह आ जाएगा। फिर अपने पास बचेगा क्या, ग्यारह और इक्कीस बचेगा, और ग्यारह और इक्कीस को अगर अपन मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह इंटू इक्कीस, इनको अपन गुणा करते हैं। अगर इनको गुणा करते हैं तो अपने पास क्या आएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, तेईस, यानी कि दो सौ इकतीस आ गया। और क्षेत्रफल होता है उसकी जो इकाई होती है वो क्या होती है, वर्ग सेंटीमीटर या वर्ग मीटर होती है। तो यहाँ पे जो अपनी त्रिज्या थी वो सेंटीमीटर में है, तो यहाँ पे इसका क्षेत्रफल किसमें आ जाएगा, वर्ग सेंटीमीटर में आ जाएगा। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, दो सौ इकतीस वर्ग सेंटीमीटर। अतः त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर दो सौ इकतीस सेंटीमीटर है। यही अपना आंसर हो जाएगा। फिर अपने पास क्वेश्चन नंबर तीन को अपन हल करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन अपना इस प्रकार से है, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो ये अपने जीवा हो गई, इस जीवा के द्वारा जो बनाया गया ये वृत्तखंड है, इस वृत्तखंड का अपन को क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अपन एक काम करेंगे ना, इस पूरे जो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल है इसमें से क्या करेंगे, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे, तो अपने पास क्या आ जाएगा, इससे वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक है, तो चलो देखते हैं। हम जानते हैं कि आर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र पर थीटा कोण अंतरित करने वाले चाप तथा संगत जीवा संगत जीवा से बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल ए बराबर होता है pi r square theta upon तीन सौ साठ। ये तो हो गया पूरे त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। माइनस अपन क्या कर देंगे, जो त्रिभुज होता है उसका क्षेत्रफल माइनस कर देंगे, उसका होता है r square sine theta upon two. ठीक है, चूँकि पाई इक्वल टू बाईस बटा सात होता है तो पाई का मान बाईस बटा सात रख देंगे। आर का मान अपन को पता है इक्कीस है तो स्क्वायर है तो इक्कीस इंटू इक्कीस हो जाएगा। थीटा का मान अपने पास सिक्सटी डिग्री है और ये तीन सौ साठ हो जाएगा। माइनस आर स्क्वायर तो वही हो जाएगा इक्कीस इंटू इक्कीस बटा टू साइन साठ। अब यहाँ से क्या करेंगे अपन, यहाँ से अपन को पता है इक्कीस और इक्कीस है, ये और ये इसमें कॉमन है तो कॉमन ले भी सकते हैं या सीधा इसको सिंपल भी कर सकते हैं। ये यहाँ से कट जाएगा और इक्कीस कट जाएगा सात से तीन बार, और ये छत्तीस छः से कट जाएगा छः बार, और ये छः कट जाएगा दो बार, फिर ये कट जाएगा बाईस कट जाएगा दो से ग्यारह बार, ग्यारह और इक्कीस को अगर अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो वही अपने पास कितना आ जाएगा, दो सौ इकतीस आ जाएगा। माइनस इक्कीस इंटू इक्कीस, तो इक्कीस का अगर स्क्वायर करते हैं तो अपन को पता है कितना आता है, चार सौ इकतालीस बटे टू। साइन साठ, साइन साठ का मान होता है रूट थ्री बाई टू, तो अपन क्या कर देंगे, यहाँ पे लिख देंगे रूट थ्री बाई टू। तो अपने पास क्या बन जाएगा, एक तो ये बन जाएगा दो सौ इकतीस माइनस चार सौ इकतालीस बटा चार इंटू रूट थ्री। एक तो अपना ये क्वेश्चन आंसर बन सकता है, ठीक है, या दो सौ इकतीस माइनस चार सौ इकतालीस बटे चार है तो इसमें भाग देंगे अपन तो चार एकम चार और फिर जाएगा चार एकम चार, फिर भाग जाएगा नहीं, टूट जाएगा, फिर पॉइंट लगा देंगे तो टू फाइव तक जाएगा ये, तो one point seven three two. अब अपन दो सौ इकतीस माइनस, अगर इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास कितना आएगा, यह आएगा, आप मल्टीप्लाई कर लेना one nine zero point nine five, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, इनको घटाते हैं, तो इधर पॉइंट से पहले नाइन्टी फाइव है, तो इधर तो अपन को पता है कि zero point sorry point zero five बचेगा, और यहाँ दो सौ तीस में से एक सौ नब्बे जाएगा तो अपने पास फोर्टी बच जाएगा। ये अपना हो जाएगा आंसर, और ये आएगा वर्ग सेमी में, होता है वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर चालीस पॉइंट जीरो पाँच वर्ग सेमी। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है पांचवा, तो वो इस प्रकार से है, एक घड़ी के मिनट की सुई दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर लंबी है। मिनट की सुई द्वारा दस मिनट में बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इस क्वेश्चन को अपन डायग्राम की सहायता से समझते हैं। ये इस प्रकार से है, देखो ये एक घड़ी है अपनी, ठीक है, और ये घड़ी का केंद्र हो गया जिसको अपन ओ नाम दे देते हैं। ये अपने मिनट वाली सुई हो गई, ठीक है। अब इसकी लंबाई अपन को दे दी दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि ये दस मिनट के अंदर, यानी कि दस मिनट में ये सुई इस साइड आएगी, तो ये दस मिनट के अंदर इस साइड आएगी, तो एक त्रिज्याखंड का निर्माण करेगी ये। तो इसका अपन को क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अपन को ये कोण पता नहीं है, तो अपन ये कोण मान लेते हैं थीटा, ठीक है। आर अपन को दे दिया, तो ओ ए ओ बी त्रिज्या हो गई और ये भी चाप हो गया। इनके द्वारा घिरा हुआ पूरा ये क्षेत्र है त्रिज्याखंड, इसका क्षेत्रफल अपना ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो अपन लिख लेंगे हल के अंदर दिया है, दिया हुआ में क्या है, घड़ी की मिनट की सुई की लंबाई, ये लंबाई ये मिनट की सुई है और इस मिनट के सुई की जो ये लंबाई है यही क्या होगी, अपनी त्रिज्या होगी। तो इसको अपन त्रिज्या बोल देंगे आर। तो ये अपन को 10.5 सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है। अब अपन को ये थीटा कोण नहीं दे रखा है, लेकिन अपन को 10 मिनट दे रखा है, उसके सहायता से अपन ये थीटा कोण निकाल लेंगे। तो हम जानते हैं, हम जानते हैं कि घड़ी की मिनट की सुई, मिनट की सुई साठ मिनट में, साठ मिनट में 360 डिग्री का कोण बनाती है। ये देखो इस प्रकार बनाती है। जैसे अपन को पता है कि एक मिनट वाले जो सुई होती है वो एक घंटे के अंदर वापस बारह पे आती है, ठीक है। तो ये साठ मिनट होता है एक घंटे के अंदर, तो साठ मिनट में ये पूरा राउंड अपना ऐसे पूरा कर लेती है। तो पूरा राउंड कंप्लीट करते ये कोण कितना हो जाता है, तीन सौ साठ डिग्री का हो जाता है। तो यही अपन ने लिखा है। इसलिए मिनट की सुई एक मिनट में कोण बनाती है बराबर तीन सौ साठ बटा साठ, छः से काट दें छत्तीस, यानी कि छः डिग्री का कोण एक मिनट में बनाती है। यानी कि जब वो एक, एक मिनट ऐसे चलती है ना तो छः डिग्री का कोण यहाँ पे बन जाता है। तो दस मिनट में घड़ी की सुई कोण बनाएगी बराबर दस इंटू छः के साठ डिग्री का।
अब आर बराबर दस पॉइंट पाँच सेमी तथा थीटा बराबर साठ डिग्री है, तो बने त्रिज्यीय खंड का क्षेत्रफल ए बराबर pi r square theta upon तीन सौ साठ डिग्री। पाई का मान अपन को पता है बाईस बटा सात होता है, ठीक है, ये इधर लिख लेते हैं क्योंकि पाई इक्वल टू बाईस बटा सात। आर अपन को कितना दे रखा है दस पॉइंट पाँच, स्क्वायर है तो अपन दो बार लिख लेंगे, इंटू थीटा, थीटा अपने पास साठ डिग्री आ गया अपॉन तीन सौ साठ। अब अपन क्या करते हैं, इसको सरल करने के लिए सबसे पहले अपन पॉइंट हटाते हैं, ठीक है, यानी पॉइंट हटाने के लिए पॉइंट के बाद में जितने भी क्या है अंक होते हैं उतने क्या है नीचे जीरो लगा देते हैं। तो इस पॉइंट के बाद में कितने अंक है, एक है, तो इस पॉइंट को हटाने के लिए नीचे एक जीरो लगा देंगे। इस पॉइंट के बाद एक अंक है तो इसके नीचे भी एक जीरो लगा देंगे, इंटू सिक्सटी बटे तीन सौ साठ। अब अपन कैंसिल आउट करते हैं, यानी इनको काटते हैं। जीरो से जीरो काट देंगे, छः से छः छः छत्तीस, ठीक है, सात से इसको काटेंगे तो ये पंद्रह बार कट जाएगा, ठीक है। अब अपन इसको काटते हैं पाँच से, तो इक्कीस पंजा एक सौ पाँच होता है और पाँच दूनी दस हो गया, ठीक है। अब अपन इसको काटते हैं पाँच से तो पाँच त्रि पंद्रह हो गया और पाँच दूनी दस हो गया, ठीक है। अगर वापस अपन इसको काटते हैं तीन को इससे तो तीन दूनी छः हो गया और बाईस को इससे काटते हैं तो ग्यारह हो गया। ऊपर कितना बच गया, यहाँ से ग्यारह बच गया, यहाँ से ग्यारह बच गया और यहाँ से कितना बच गया इक्कीस, और नीचे कौन सा बच गया, दो ये बच गया और दो ये बच गया, दो इंटू दो।
तो ऊपर अपने पास क्या बचा, ग्यारह का ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस, दो सौ इकतीस बटे चार बच गए। इसमें अपन डिवाइड करेंगे तो अपने पास आएगा five seven point two five, यानी fifty seven point two five आ जाएगा। और ये त्रिज्या है वो सेंटीमीटर के अंदर है, तो ये क्षेत्रफल किस में आ जाएगा, वर्ग सेमी में। ठीक है, अतः मिनट की सुई दस मिनट में, मिनट की सुई दस मिनट में त्रिज्या खंड बनाएगी बराबर सत्तावन पॉइंट दो पाँच वर्ग सेंटीमीटर। और ये अपना क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
Thank you for watching video. Please like, share and subscribe my YouTube channel govind guru online classes.